नमस्कार दोस्तों, Target Adda Study चैनल में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप पीछे नोटिस बोर्ड पे देख रहे हैं कि जूनियर हाई स्कूल के टीचर की वैकेंसी आई हुई है। पिछले हफ्ते से ही ये वैकेंसी शो हो रही है सरकारी रिजल्ट के पोर्टल पे। असिस्टेंट टीचर की जहाँ पे 1504 वैकेंसी है, वहीं PRINCIPAL की 390 है। PRINCIPAL के लिए योग्यता आपका पाँच साल का एक्सपीरियंस मांगा हुआ है। सबसे खुशी की बात यह है कि इसमें आपको B.Ed और बीटीसी की ज़रूरत नहीं है। अगर आप B.Ed और बीटीसी नहीं किए हुए हैं तो भी ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। उससे अच्छी बात यह है कि आरआरबी एनटीपीसी के एग्ज़ाम अभी चल रहे हैं। जो बच्चे अभी आरआरबी एनटीपीसी का एग्ज़ाम दिए हैं, जिनका पेपर नहीं सही हुआ है, उनके लिए भी एक बेहद अच्छा मौका है कि इसमें आप अपना करियर बना सकते हैं। और सीटें भी अच्छी खासी हैं, अठारह सौ चौरानवे सीटें बहुत होती हैं। इसका पेपर पैटर्न दो पार्ट में डिवाइड किया गया है। पहला जो है जीके का पेपर होगा जो 50 नंबर का है, ये सबके लिए समान होगा, सारे अभ्यर्थी जो हैं वो यही पेपर देंगे। लेकिन जो दूसरा पेपर है इसमें आपको चयन करने के लिए ऑप्शन दिया हुआ है, जो आप नोटिफिकेशन में देख सकते हैं। पहले पेपर में जीके में आप सभी को पता है कि जो जनरल करंट अफेयर्स हैं और सामान्य विज्ञान है, ये सब पूछा जाएगा। सेकंड सब्जेक्ट के बारे में आपको बताते हैं। सेकंड सब्जेक्ट के बारे में अब बात कर लेते हैं कि योग्यता क्या चाहिए फॉर्म भरने के लिए। तो योग्यता आपकी ये चाहिए कि आप स्नातक आपका हो चुका हो, आप किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए फॉर्म भरने के डेट के पहले तक। तो अब आते हैं, बात करते हैं सिलेबस की। सिलेबस क्या है कि सिलेबस का दो पार्ट है। पार्ट वन, पार्ट वन है जीके। जैसा कि अभी हम आपको बताए हैं, जीके 50 क्वेश्चन आएगा, 50 नंबर का। ये सबके लिए समान होगा, चाहे आप किसी भी वैकेंसी के लिए भरे हों, PRINCIPAL के लिए भरे हों, असिस्टेंट टीचर के लिए भरे हों, ये सेम होगा आपका पेपर। अब पार्ट टू जो है पेपर का, ये आपको चूज़ करना होगा, आप कौन सा विषय लेना चाहते हैं। जिस विषय को आप चूज़ करेंगे वही विषय आपको पेपर में भी आएगा और उसी के लिए आपको चुना जाएगा। तो विषय क्या क्या है? भाषा, पहला भाषा में आपको तीन पार्ट मिलेंगे चूज करने के लिए, हिंदी, इंग्लिश और संस्कृत। अगर आप भाषा चुनते हैं विषय में तो आपको इन तीनों में से किसी एक का चयन करना होगा। अब दूसरा आता है शैक्षिक प्रबंधन एवं प्रशासन। ये सब्जेक्ट उन्हीं के लिए है जो PRINCIPAL के लिए अप्लाई करेंगे। और PRINCIPAL के लिए योग्यता यह है कि स्नातक के साथ साथ आपको पाँच साल का अनुभव होना चाहिए शैक्षिक में। अब देखिए गणित, अगर आप गणित चुनते हैं तो आप सिर्फ और सिर्फ गणित की पढ़ाई करेंगे, सौ प्रश्न गणित के पूछे जाएंगे। अगर आप सामाजिक अध्ययन लेते हैं तो सौ प्रश्न सामाजिक अध्ययन से पूछे जाएंगे। इसी प्रकार से सिलेबस इसका डिसाइड किया गया है। टोटल डेढ़ सौ नंबर का पेपर होगा।
डेढ़ सौ नंबर के पेपर में अगर आपका 125 या फिर 120 प्लस नंबर आता है तो आपका इसमें चयन सुनिश्चित समझ लिया जाएगा। कट ऑफ लगभग 120 तक जाएगी, तो इस हिसाब से अपनी तैयारी बनाएं कि 120 नंबर तक आ जाए। सबसे बड़ी बात यह है कि ये जो वैकेंसी निकली हुई है इसका पेपर दो महीने बाद होना कंफर्म है। अप्रैल में इसका पेपर होना है, अप्रैल या फिर अप्रैल के पहले दूसरे हफ्ते में पेपर ये ख़त्म हो जाएगा। इसका रिजल्ट भी चार दो तीन महीने में आ जाएगा, तो ये वैकेंसी जल्दी से जल्दी भर दी जाएगी। इसलिए जो बच्चे सीरियस हैं इस वैकेंसी को लेकर के वो अपनी तैयारी अभी से शुरू कर दें, मार्केट से किताब उठा लें, किताब को पढ़ना शुरू कर दें। ज़्यादा टफ सिलेबस भी नहीं है, सिलेबस बहुत आसान है, पढ़ना भी बहुत आसान है। इंग्लिश सब्जेक्ट इसमें नहीं है, भाषा अगर लेते हैं तो इंग्लिश पढ़ना होगा, अगर इंग्लिश नहीं लेते हैं तो नहीं पढ़ना होगा। धन्यवाद दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो Like करें, Subscribe करें।